आज हमारे पास है एक 2018 Mercedes C220d and ये car Mohit and Raja car deals के चैनल पर फॉर सेल है। तो आज हम करने आए हैं इस कार का एक छोटा सा रिव्यू। तो without any further ado let's get into it. इस रिव्यू को शुरू करने से पहले हम बात कर लेते हैं पहले प्राइसिंग की। Mohit and Raja car deals पर आपको ये कार एक काफ़ी अच्छे रेट पे मिल रही है, लेकिन अगर हम बात करें एक brand new Mercedes C220d की, तो आपको वो राउंड अबाउट 48.8 लाख रुपीस का टॉप मॉडल डीजल में मिलने वाला है, that too just the showroom price. इसका मतलब ये बनता है कि ऑन रोड आपको उससे भी ज़्यादा महंगी पड़ने वाली है। लेकिन ये कार 2018 मॉडल सिर्फ और सिर्फ दो साल पुरानी आपको मिल रही है Mohit and Raja car deals पर 34 लाख रुपीस की। इसका मतलब आपको ये कार ऑलमोस्ट 16 लाख रुपीस ज़्यादा सस्ती मिल रही है and that too in a very very good condition. And सिर्फ यही नहीं, कार खरीदना एक बात होती है, कार को मेंटेन करना एक इंटायरली डिफरेंट चीज़ होती है। And Mohit and Raja car deals उसका भी पूरा ध्यान रखते हैं। अगर आपको एक कार की insurance करानी हो, सर्विस करवानी हो, कहीं पर भी ट्रांसफ़र करवानी हो, तो Mohit and Raja car deals आपको वो बहुत ज़्यादा जेन्युइन रेट्स पे आराम से करवा के दे सकते हैं। तो मेरे हिसाब से 34 लाख रुपीज़ में ये एक स्टील डील है गाइज। एंड अब इसी के साथ करते हैं इस कार का रिव्यू शुरू। अब सबसे पहले हम बात करेंगे इस कार की स्टाइलिंग की, और हम फ्रंट से शुरू करते हैं। तो इस कार की फ्रंट स्टाइलिंग बहुत ज़्यादा सुंदर है। लाइक Mercedes की कार ऑब्वियसली हर बंदे को ही एक रोड प्रेजेंस देती है ये गाड़ी, और कितनी ज़्यादा सुंदर गाड़ियाँ बनाती है Mercedes, उसकी तो मतलब बात नहीं करो तो सही रहेगा। बट अगर हम कुछ स्टाइलिंग की उसकी बात करें, इस कार के जो हेडलैम्प्स हैं इतने ज़्यादा सुंदर हेडलैम्प्स बनाए गए हैं। नाइन इंडिविजुअल एलईडीज दी गई हैं आपको as the indicator in this car. इस कार में हमें सिंगल स्ट्रिप डीआरएल मिलती है, यहाँ पर प्रोजेक्टर हेडलैम्प सेटअप मिलता है जो कि एलईडी है, एंड ऊपर से इस कार की जो हाई बीम है वो भी एलईडी दी गई है, and that too in LED form. यानी कि ये कार आपको हर मामले में, लाइटिंग मामले में तो बहुत अच्छी मिलेगी ही मिलेगी। बाकी अगर हम ग्रिल की बात करें तो यहाँ पर हमें दो स्लैट्स देखने को मिलते हैं ऑन ईच साइड, यहाँ पर दो एंड दूसरे on the other side as well. Obviously हमें Mercedes का लोगो यहाँ पर एक बहुत बड़ा सा मिलता है, एंड उसी के ऊपर हमें यहाँ पर एक और Mercedes का लोगो मिलता है हुड के ऊपर, जस्ट इन केस अगर आप भूल जाओ कि आप कौन सी गाड़ी चला रहे हैं। बट uh, एक चीज़ जो है, अगर आपने uh, इस चैनल के और भी Mercedes रिव्यू देखे हो तो मैंने उसके अंदर बताया हुआ है ये कि Mercedes ने जो आजकल अपनी गाड़ियों में कर रखा है, पहले क्या होता था कि उनके ग्रिल से आप डिफ्रेंशिएट कर सकते थे एंड स्टाइलिंग भी काफ़ी डिफरेंट होती थी। लेकिन जो अब नई Mercedes कार्स आ रही हैं उनके अंदर अगर आपको कार को डिफ्रेंशिएट करना हो ई, सी और एस क्लासेस के बीच में, तो ऑब्वियसली आप लेंथ वाइज तो कर ही सकते हैं, लेकिन अगर आपको फ्रंट एंड से देखना हो तो फ्रंट एंड में सी क्लास में हमेशा एक डीआरएल स्ट्रिप मिलेगी आपको, जैसे कि आप देख सकते हैं। ई क्लास में आपको दो डीआरएल स्ट्रिप्स मिलेंगी एंड एस क्लास में आपको तीन डीआरएल स्ट्रिप्स मिलेंगी। तो अगली बार अगर आपको कोई Mercedes रोड पर चलती हुई दिखे एंड अगर आपको ये ना पता चले कि कौन सी Mercedes है, तो आप उसकी डीआरएल स्ट्रिप्स एक बार देख लीजिए, डीआरएल स्ट्रिप्स कितनी नंबर में होंगी, उससे आप बता सकते हैं कि कौन सी क्लास Mercedes है ये।
अब अगर हम आए इस कार की साइड प्रोफाइल में, तो यहाँ पर साइड प्रोफाइल में सबसे पहली चीज़ जो आप नोटिस करेंगे वो है इस कार के V style five spoke alloy wheels, जो कि 17 इंच के एलॉय व्हील्स मिलते हैं हमें इस कार में। काफ़ी ज़्यादा अच्छे एलॉय व्हील्स हैं, इंट्रिकेट डिज़ाइन है, साथ में हमें यहाँ पर कुछ सिल्वर लाइनिंग भी मिलती है, डायमंड कट डिज़ाइन है, काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। फ्रंट फेंडर पे हमें यहाँ पे एडिशन सी लिखा आ रहा है क्योंकि ये सी क्लास है। देन अगर हम ओ आर वी एम्स की बात करें तो ओ आर वी एम्स वैसे नई मर्सिडीज़ में ऑलमोस्ट सेम ही रहते हैं हर क्लास के अंदर ही, ई सी और एस क्लास के अंदर, तो हमें भी वो यहाँ पर भी मिलता है। बाकी एक इस कार की जो चीज़ मेरे को बहुत ज़्यादा अच्छी लगी वो है इस कार का जो ब्लैक्ड आउट डिज़ाइन है। अगर आप कहीं पर भी इस कार में देखें हर जगह आपको हर एक चीज़ ब्लैक्ड आउट मिलेगी। जो यहाँ पर नॉर्मली हमें कार्स में यहाँ पर क्रोम फिनिश मिलती है विंडो सेल्स के आसपास, वो भी इस कार में ब्लैक आउट करी गई है, जो कि क्योंकि अगर आप इसको टच करेंगे आपको वो मेटालिक फिनिश ज़रूर पता चलेगी, लेकिन वो ब्लैक्ड आउट है इसलिए आपको दूर से कैमरा में शायद ना पता चल रहा हो। तो ये मेरे को quality of material and this blacked out design मेरे को इस कार का काफ़ी ज़्यादा सुंदर लगा। अब अगर हम इस कार की रियर स्टाइलिंग की बात करें तो यहाँ पर जो इस कार में डक लिप स्पॉइलर मिलता है वो मुझे सबसे बेस्ट ही लगती है इस कार की, जो कि इस कार को एक काफ़ी ज़्यादा स्पोर्टी डिज़ाइन देता है और ये चीज़ मुझे काफ़ी अच्छी लगी। बाकी यहाँ पर अगर हम बैजिंग की बात करें तो यहाँ पे C220d की बैजिंग हमें मिलती है, मर्सिडीज़ का यहाँ पे लोगो मिलता है और कुछ देखने को नहीं मिलता। काफ़ी सिंपल डिज़ाइन बनाया गया है, ना कोई प्रोग्रेसिव की बैजिंग है ना प्राइम की बैजिंग है, जो कि इसके दो मॉडल्स आते हैं C220d के, तो हमें किस चीज़ की बैजिंग नहीं दे रखी है और काफ़ी सिंपलिस्टिक डिज़ाइन बनाया गया है। यहाँ पर हमें क्रोम बार ज़रूर दिया गया है जो कि मेरे को काफ़ी अच्छा लगा। बाकी यहाँ पर थोड़ी सी डिस्टिंग्विशिंग ज़रूर दी गई है, लेकिन वो अच्छी लगती है। क्यों? क्योंकि हमें फ्रंट के अंदर भी थोड़ी बहुत क्रोम स्टाइलिंग देखने को मिलती, रियर में भी अच्छी लगती है, साइड में जो हमें दी गई थी वो ब्लैक्ड आउट क्रोम था, तो इस कार में सिमेट्रिकली वो भी बहुत अच्छा लगता है। अब फीचर्स की शुरुआत करेंगे हम इस कार के एक्सटीरियर से, जो कि बहुत स्टैंडर्ड फीचर है, जो कि है इस कार के सारे शीशे अनलॉक कर देना using just the key fob. लेकिन इस कार में एक जो चीज़ मेरे को काफ़ी अच्छी लगी वो ये है, जैसे कि आप देख सकते हैं अभी मैं कार को अनलॉक बटन को दबाया हुआ है एंड सारे शीशे नीचे हो रहे हैं, लेकिन अगर आप एक चीज़ देखें तो इस कार की जो सनरूफ है वो तक पीछे हो रही है। I mean this is something that I have not seen in many cars. लेकिन ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा अच्छी चीज़ है कि आप सिर्फ चाबी से ही इस कार की जो सनरूफ है तक उसको तक खोल सकते हैं। अब इसका फ़ायदा क्या है कि मान लीजिए आप किसी, पहली बात तो ये है कि आप मान लीजिए किसी गर्म दिन पे गाड़ी को ऑन कर रहे हैं, ऊपर से हैवी कार ब्लैक, तो कार गर्म बहुत जल्दी होगी, तो आप इस कार के शीशे यहीं से खोल सकते हैं। जो दूसरा सबसे बड़ा बेनिफिट है वो ये है, मान लीजिए आप गाड़ी को अभी अभी चला कर आए हैं, वापस आए हैं और आप कोई शीशा मान लीजिए बंद करना भूल गए, या आप मान लीजिए आप सनरूफ बंद करना भूल गए, तो आपको लिटरली सिर्फ और सिर्फ एक चीज़ करनी होगी, लॉक बटन को दबा के रखिए एंड जो इस कार की जो सारी शीशे और सनरूफ है वो सब अपने आप बंद हो जाएगी जब तक आप बटन को दबा के रख रहे हैं। I mean this is very very nice. इस कार में बाहर जो एक और फीचर है वो ये है कि इस कार में आपको दरवाजे के साथ एक प्रोजेक्टाइल मिलती है, वो है इस कार का मर्सिडीज़ लोगो। अगर आप मान लीजिए कार को रात को का दरवाज़ा खोलते हैं या मान लीजिए किसी अंधेरे में इस गाड़ी के दरवाजे को खोलते हैं तो आपको मर्सिडीज़ का लोगो नीचे प्रोजेक्टेड मिलेगा, जो कि बहुत सुंदर लगता है। अब इस कार की फीचर्स की शुरुआत हम करेंगे इस कार के स्टीयरिंग व्हील के साथ। एक मल्टी फंक्शनिंग स्टीयरिंग व्हील हमें ऑब्वियसली मिलता है, जो कि बहुत नॉर्मल चीज़ है।
यहाँ पर हमारे पास कंट्रोल्स दिए गए हैं इस डिस्प्ले को कंट्रोल करने के लिए। यहाँ पर हमारे पास डिस्प्लेज के लिए बटन दिए गए हैं जो कि ये डिस्प्ले है। एंड then यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर हमें वॉइस कमांड मिलता है इस कार में, तो यहाँ से आप कंट्रोल कर सकते हैं। लेकिन वॉइस कमांड जो है वो आपको 2020 की मर्सिडीज़ कार्स के अंदर आपको दिखेगा। c class के अंदर तो अभी तक आया ही नहीं है, तो आपको ए आई वॉइस कमांड नहीं मिलता इस कार में। जो भी आपको यहाँ पर कुछ ऑप्शन दिए हैं वही आप कर सकते हैं। और अगर आपको वॉइस कमांड आपको इंटायरली ऑफ करना है आप यहाँ से कर सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे ऑफ और वॉइस कमांड वाला बटन दिया गया है, तो यहाँ से आप कर सकते हैं। यहाँ पर हमारे पास इस कार का जो विंड स्क्रीन का दिया गया है, हाई बीम का दिया गया है, इंडिकेटर स्टॉक दिया गया है। यहाँ पर हमारे पास क्रूज कंट्रोल का स्टॉक दिया गया है नीचे। यहाँ पर हमारे पास इस कार में जो है वो हमें मिलता है स्टीयरिंग माउंटेड गियर कंट्रोल। ये मेरे को सबसे ज़्यादा अच्छी चीज़ लगती है। क्यों? क्योंकि जब आप मान लीजिए गाड़ी, सबसे पहले तो जब आप गाड़ी पार्क कर रहे होते हैं, सबसे अच्छा ये फीचर तब मेरे को लगता है, क्योंकि आपको बार बार गाड़ी ड्राइव में डालनी होती है, रिवर्स में डालनी होती है। यहाँ से आप लिटरली बस एक हाथ के थ्रू आप कर सकते हैं सब कुछ। आपको बार बार यहाँ सेंटर कंसोल में गियर छेड़ने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ और सिर्फ इस हाथ के थ्रू जब आप स्टीयरिंग वैसे भी मोड़ ही रहे होते हैं, यहाँ से आप साथ के साथ कंट्रोल कर सकते हैं, जो कि मेरे को बहुत अच्छी चीज़ लगी। बाकी हमें ऑब्वियसली इस कार में पैडल शिफ्टर्स भी मिलते हैं, तो ये चीज़ काफ़ी अच्छी लगी। तो अब नेक्स्ट हम बात करने वाले हैं इस कार की इस डिस्प्ले के रिगार्डिंग। और सबसे अच्छी चीज़ मेरे को ये लगी इस कार की डिस्प्ले का जो साइज़ है वो कितना ज़्यादा बड़ा है। हमने Mohit and Raja car deals के चैनल पे काफ़ी मर्सिडीज़ रिव्यू करी है, लेकिन वो पुराने मॉडल्स होने की वजह से उनकी जो डिस्प्ले साइज़ था वो काफ़ी छोटा था। 2018 मॉडल के अंदर आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा बड़ा डिस्प्ले हमें मिलता है, और ये लुक वाइज तो बहुत अच्छी लगती है। बाकी अगर हम इसके अंदर और चीज़ें देखें तो ट्रिप इन्फो आती है जो कि बहुत नॉर्मल है। इसके अंदर हमारे पास ओडोमीटर, रेंज, कंजम्पशन वगैरह आ जाता है। नावी में हमें नेविगेशन का एक छोटा सा डिस्प्ले यहाँ पर आ जाएगा ताकि बार बार ड्राइवर को यहाँ ना देखना पड़े और वो डिस्ट्रैक्ट ना हो। रेडियो के अंदर हमारे पास यहाँ पर रेडियो कंट्रोल्स आ जाएंगे, जैसे कि कौन सा एफएम चल रहा है, कौन सा एएम चल रहा है, वो आप यहाँ से देख सकते हैं। मीडिया के अंदर अगर आपको मान लीजिए रेडियो बंद करके आपको अपना ब्लूटूथ ऑडियो या सीडी ऑडियो या यूएसबी ऑडियो यहाँ से करना है, तो आप यहाँ से मीडिया के थ्रू कर सकते हैं। नीचे हमारे पास टेलीफोन सेटिंग्स आ जाती हैं, यानी कि अगर आपका जो फ़ोन है वो ब्लूटूथ के थ्रू इसके अंदर कनेक्टेड होता है, यहाँ पर आप बहुत चीज़ें देख सकते हैं, यानी कि किसी को कॉल करना, कॉल लॉग देखना यहाँ से आप कर सकते हैं। देन हमारे पास आता है असिस्टेंट ग्राफिक। तो अगर हम इसके अंदर जाएं, ये क्योंकि एक काफ़ी यूनिक चीज़ है, यहाँ पर हमारे पास इस कार का आगे की एक रोड का वो दिया गया है। अभी अगर मान लीजिए हमारे सामने कोई गाड़ी आ जाती है तो वहाँ पर यहाँ पर आपको एक विजुअल रिप्रेजेंटेशन दी जाएगी ताकि आपको पता चलता रहे कि आपके सामने कुछ आ रहा है या नहीं आ रहा है। ये चीज़ मेरे को काफ़ी अच्छी लगी। अगर हम यहाँ बैक जाएँ तो हमारे पास नेक्स्ट आता है इस कार में सर्विस, जिसके अंदर हमें बताएगा कि हमारी नेक्स्ट सर्विस कब ड्यू है और कितने किलोमीटर्स हमारी गाड़ी चलने के बाद हमारी सर्विस ड्यू है। ये सब चीज़ें हम यहाँ से देख सकते हैं। And then last but not the least हमारे पास इस कार की सेटिंग्स आती हैं। सेटिंग्स के अंदर हमारे पास सबसे पहले तो आता है असिस्टेंस। तो अगर हम यहाँ पर जाएँ तो हमारे पास आता है ई एस पी, यानी कि इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी प्रोग्राम, यहाँ से आप उसको कर सकते हैं चेंज। एंड हमारे पास नेक्स्ट आता है अटेंशन असिस्ट। अटेंशन असिस्ट इस कार के काफ़ी अच्छा फीचर है, सेफ्टी फीचर है। उसके अंदर होता क्या है, मान लीजिए जब आप गाड़ी चला रहे हो तो और काफ़ी देर से आप गाड़ी चलाते जा रहे हैं, तो इस गाड़ी के अंदर आपको यहाँ पर ना वार्निंग आती रहेगी बताने के लिए कि आप काफ़ी देर से गाड़ी चला रहे हैं, अब आप थोड़ा सा रेस्ट ले लीजिए ताकि आप ज़्यादा अटेंटिव रह पाएँ। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ लगी मुझे।
नेक्स्ट हमारे पास आता है इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में हमारे पास यहाँ पे यूनिट्स दिए गए हैं। अगर आप मान लीजिए सब कुछ अभी किलोमीटर्स में दिया गया है, अगर आप उसको माइल्स में करना चाहते हैं तो आप माइल्स में भी कर सकते हैं, यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं। अगर हम नीचे जाएँ व्हीकल के अंदर तो व्हीकल सेटिंग्स में हमारे पास आया था विंटर टायर्स। अब इस कार में अभी जो है वो नॉर्मल टायर्स लगाए गए हैं, लेकिन कई जगहों पे ऐसा होता है कि मान लीजिए वहाँ पर बहुत ज़्यादा स्नोफॉल होती है तो वहाँ पर उनका स्पेशली विंटर टायर्स ऑन करने पड़ते हैं। तो यहाँ पर अगर आप मान लीजिए winter tyres Mercedes C class के अंदर लगाते हैं, यहाँ पर आप उसकी सेटिंग ऑन कर दीजिए, फिर उससे क्या होगा कि आपकी जो गाड़ी की स्पीड है वो आप लिमिट कर देंगे, क्योंकि विंटर टायर्स ऑब्वियसली ग्रिप के लिए बने हैं, स्पीड के लिए नहीं। तो ये भी एक बहुत अच्छा सेफ्टी फीचर है। तो अगर हम और नीचे जाएँ तो हमारे पास आते हैं फैक्ट्री सेटिंग्स। मान लीजिए अगर आपको हर एक इसमें सेटिंग्स वापस फैक्ट्री पे लेके जानी हो, सारी अपनी चीज़ें जो सेव्ड हैं वो अनसेव करनी हो, यहाँ से आप उसको कर सकते हैं। तो ये था इस कार के इस डिस्प्ले के बारे में। बाकी कुछ चीज़ें इस कार के अंदर स्टैंडर्ड रहती हैं, जैसे कि इस कार का जो हमारे पास यहाँ पर दिया गया है टेम्परेचर गेज, जो कि बाहर का टेम्परेचर हमें बताती है। ये हमारे पास टाइम गेज दिया गया है जो हमें टाइम बताता है। यहाँ पर हमारे पास दिया गया है गियर की कौन सा गियर सिलेक्टेड है। अगर आप मान लीजिए इसे ड्राइव में डालते हैं तो यहाँ पर आपको ये भी बताएगा कि कौन से गियर में है गाड़ी। तो ये सब चीज़ें काफ़ी अच्छी लगी। And last but not the least आप ये सकते देख सकते हैं यहाँ पर एक आई चीज़ है। तो आई से क्या होता है, ये हमारे पास एक्चुअली इस कार का जो ड्राइविंग मोड है उसको डिटेक्ट करता है। तो इससे हम इसका ड्राइविंग मोड चेंज कर सकते हैं। अभी जो है आई जो है वो इंडिविजुअल मोड हुआ। यहाँ पर आप उसको मान लीजिए एस स्पोर्ट प्लस में लेकर जाते हैं तो आप देख सकते हैं वहाँ पर वो एस प्लस हो गया है। स्पोर्ट के अंदर अगर आप लेकर जाते हो तो वो एस हो जाएगा, कंफर्ट के अंदर वहाँ सी आ जाएगा एंड इको के अंदर वहाँ ई आ जाएगा। तो यहाँ से आप सब कुछ चेंज कर सकते हैं, जो कि मेरे को काफ़ी अच्छा लगा। हम इंडिविजुअल में इसको वापस रख देते हैं। नेक्स्ट जो हमारे पास डिस्प्ले आती है वो इस कार की इंफोटेनमेंट डिस्प्ले है, लेकिन इस इंफोटेनमेंट डिस्प्ले के अंदर जो भी चीज़ें दी गई हैं वो बाकी मर्सिडीज़ से एग्जैक्ट सेम है, लेकिन यूआई चेंज हुआ है। तो अगर आपको इस डिस्प्ले के अंदर क्या क्या चीज़ें दी गई हैं आपको वो देखना है तो आप किसी भी और मर्सिडीज़ रिव्यू को आप देख सकते हैं, लेकिन यूआई में जो चेंजेस आए हैं वो मैं आपको इस रिव्यू में बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले तो हमारे पास कंट्रोलिंग के अंदर हमारे पास दो चीज़ें हैं। सबसे पहले तो ये डायल आ जाती है, जैसे कि आप देख सकते हैं डायल के थ्रू मैं इसको कंट्रोल कर सकता हूँ। एंड दूसरी हमारे पास यहाँ पर एक टच बार आ जाता है। अगर मैं इसके थ्रू यहाँ पर स्वाइप करूँ तो आप देख सकते हैं वहाँ पर भी वो स्वाइप इंडिकेट आ रही है। तो ये चीज़ मेरे को काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी मर्सिडीज़ के अंदर। तो ये तो था सिर्फ और सिर्फ कंट्रोलिंग के ऊपर, लेकिन अगर हम यहाँ पर जाएँ मीडिया के अंदर तो आप देख सकते हैं यहाँ पर यूआई में काफ़ी चेंजेस आए हैं। नॉर्मल मर्सिडीज़ के अंदर आपको बहुत ब्लैंड सी चीज़ मिलती है, लेकिन यहाँ पर ब्लूटूथ के अंदर हम आए हैं तो यहाँ पर ब्लूटूथ का एक लोगो बना हुआ है, पीछे ऑडियो की वेव्स आ रही हैं सुंदर देखने के लिए। बाकी अगर हम यहाँ बैक में जाएँ, यहाँ पर अगर हम मान लीजिए व्हीकल सेटिंग्स में जाते हैं तो व्हीकल सेटिंग्स में यहाँ पर सबसे पहले तो जो हमें पुरानी मर्सिडीज़ में यहाँ पर एक मेन्यू दिया गया था, ये एक सर्कुलर उसमें दिया गया है और एनिमेशन भी काफ़ी सुंदर है जैसे कि आप देख सकते हैं। लेकिन जो एक चीज़ आप नोटिस करेंगे वो ये है, जैसे मान लीजिए आप व्हीकल सेटिंग्स में आते हो, यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर व्हीकल दिखाई है। अगर मैं डायनामिक सिलेक्ट में आता हूँ तो डायनामिक सिलेक्ट में मैं ट्रांसमिशन और इंजन को चेंज कर रहा था, तो आप वो देख लीजिए कि यहाँ पर इंजन और ट्रांसमिशन जो है वो इस कार की हाईलाइट हो रखी है। अगर मैं कंजम्पशन में जाता हूँ तो इस कार का जो इंजन है उसको हाईलाइट कर दिया है। अगर मैं ओनर्स मैनुअल में जाता हूँ तो यहाँ पर एक आई दे दिया गया है। अगर मैं टाइम में जाता हूँ तो यहाँ पर हमारे पास एक क्लॉक दी गई है। तो आप देख सकते हैं हर एक चीज़ का काफ़ी ज़्यादा अच्छा यूआई दिया गया है मर्सिडीज़ के अंदर, और ये मेरे को इस डिस्प्ले की बहुत अच्छी चीज़ लगी। तो ये तो था इस कार के, जैसे कि मैंने आपको बताया यूआई चेंजेस के बारे में, लेकिन डिस्प्ले के अंदर जो भी चीज़ें दी गई हैं वो नॉर्मली हर मर्सिडीज़ के अंदर दी ही गई है। तो आप किसी भी और मर्सिडीज़ का रिव्यू देख सकते हैं जो इस चैनल पे हमने कर रखा है, उसकी मैं लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। उसके अंदर जो भी चीज़ें दी गई हैं वो इस डिस्प्ले में भी दी गई हैं, तो अगर आपको इस डिस्प्ले का एक डिटेल रिव्यू चाहिए तो आप वहाँ से ज़रूर देख लें। नेक्स्ट जो हमारे पास इस कार में फीचर्स आते हैं वो इस सेंटर कंसोल में आते हैं, तो हम धीरे धीरे सबकी बात करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर हमारे पास इस कार में एसी के फीचर्स दिए गए हैं। यहाँ पर हमारे पास इस कार में टू जोन क्लाइमेट कंट्रोल आता है, एक ड्राइवर के लिए एक पैसेंजर के लिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एसी के लिए यहाँ पर हमें दो चीज़ें दी गई हैं। एसी यहाँ से आप ऑन और ऑफ कर सकते हैं। यहाँ पर एयर सर्कुलेशन आप देख सकते हैं कि आपको कहाँ पे चाहिए, बाहर के थ्रू एयर सर्कुलेशन चाहिए या गाड़ी के अंदर ही चाहिए। सिंक से क्या होता है, क्योंकि इस कार के अंदर दो जोन्स हैं क्लाइमेट कंट्रोल के, अगर आप सिंक दबा देंगे तो जो भी टेम्परेचर ड्राइवर ने अपने लिए सेट किया होगा वो पैसेंजर के लिए भी ऑटोमेटिकली हो ही जाएगा। देन हमारे पास आता है इस कार में रियर डिफॉगर। यहाँ पर हमारे पास आ जाते हैं एसी के मेन्यू, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर एसी के मेन्यू आ जाएंगे, यहाँ से आप उसको बंद भी कर सकते हैं। ये आ जाता है फ्रंट डिफॉगर, यहाँ पर हमारे पास ऑटो एसी का फीचर आता है। ये हमारे पास आता है कि फ़ैन स्पीड अगर आपको कंट्रोल करनी है। यहाँ पर हमारे पास इसमें एसी मोड आता है कि आपको हवा कहाँ पर चाहिए। एंड देन यहाँ पर हमारे पास पैसेंजर के लिए आता है। ये हमारे पास दिए गए हैं इस कार के जो इंफोटेनमेंट डिस्प्ले है उसके शॉर्टकट्स। मान लीजिए आपको व्हीकल सेटिंग्स में जाना है जल्दी से, तो आप ये बटन दबा दीजिए एंड ऑटोमेटिकली आप व्हीकल सेटिंग्स में आ जाएंगे। अगर आपको टेलीफोन सेटिंग्स खोलनी है ये दबा दीजिए, ऑटोमेटिकली टेलीफोन सेटिंग्स अपने आप खुल जाएंगी। अगर आपको यहाँ पे मीडिया में जाना है, रेडियो में जाना है, नेविगेशन में जाना है, तो यहाँ पर उसके शॉर्टकट बटन्स दिए गए हैं। सीडी के लिए यहाँ पर दिए गए हैं। एंड यहाँ पर क्योंकि एक luxury car है एंड ऑब्वियसली luxury का एक सिंबल एक एनालॉग क्लॉक होता है, तो ये भी हमें यहाँ पर दी गई है। अगर हम कुछ और बटन्स के नीचे यहाँ बात करें, यहाँ पर हमारे पास इस कार का वॉल्यूम कंट्रोल आता है। यहाँ पर हमारे पास आता है इस डिस्प्ले को बंद करने के लिए, जैसे कि आप देख सकते हैं ये डिस्प्ले बंद हो जाएगी ताकि आप डिस्ट्रैक्टेड ना रहें। यहाँ हमारे पास जो बटन है वो इस कार का रियर शेड के लिए है, तो आप देख सकते हैं अगर मैं यहाँ पर रियर शेड में जाऊँ तो आप उसको यहाँ से खोल या बंद कर सकते हैं। बाकी अगर हम यहाँ और बटन्स की बात करें तो यहाँ पर हमारे पास जो बटन आता है वो ऑटो कट ऑफ फीचर आता है। अगर आप मान लीजिए रेड लाइट पे खड़े हैं और आपने हैंड ब्रेक लगा दी तो ये गाड़ी ऑटोमेटिकली बंद हो जाएगी पेट्रोल बचाने के लिए। यहाँ से आप इस कार के जो पार्किंग सेंसर है उसको ऑफ कर सकते हैं फॉर सम रीज़न। ये हमारे पास ड्राइविंग मोड्स के लिए आ जाता है एंड ये तो मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। इस कार के अंदर एक जो फीचर मेरे को बहुत अच्छा लगता है वो ये है कि हमें सनरूफ मिलते हैं, जो कि अभी आप देख सकते हो ओपन है। फ्रंट वाली जो सनरूफ है वो तो आप ओपन भी कर सकते हैं, लेकिन जो पीछे वाली है वो सिर्फ और सिर्फ ग्लास है, यानी कि आपको पैनोरामिक व्यू तो मिलेगा लेकिन आप उसको खोल नहीं सकते ड्यू टू ऑब्वियस रीजन। क्योंकि मान लीजिए अगर क्योंकि ये जो पैनल अगर वो ओपन है तो आपको वो रियर सीट के ऊपर दिखेगा, तो इसलिए वो आप ओपन नहीं कर सकते। और इसको बंद करने के सारे कंट्रोल्स हमें यहाँ दिए गए हैं, जो कि वन टच कंट्रोल्स है। आप देख सकते हैं मैंने हाथ छोड़ा हुआ है एंड ये अपने आप बंद हो जाएगा। एंड देन अगर मैं इसको एक और बार बंद करता हूँ तो इस कार का जो सनशेड है वो बंद हो जाएगा for the front seats and for the rear seats as well. Next जो हमारे पास इस कार में फीचर आता है वो आता है बेल्ट के लिए। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर जो मेरा फ्रेंड है वो बेल्ट लगा रहा है एंड ऑटोमेटिकली जो बेल्ट है वो इसको अपने आप टाइट कर देती है। अगर हम वो फिर से करा करके आपको दिखाएं तो जैसे ही ये बेल्ट को इसके बकल में डालेगा तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बेल्ट ऑटोमेटिकली टाइट हो जाएगी उसके कपड़ों के साथ, और ये एक बहुत अच्छा सेफ्टी फीचर है मर्सिडीज़ कार के अंदर। एक और फीचर जो हमारे पास इस कार में आता है वो है एम्बिएंट लाइटिंग है। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर मोस्ट विजिबल है क्योंकि अभी दिन है तो ज़्यादा अच्छे से दिख नहीं रहा, लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं ब्लू कलर की एम्बिएंट लाइटिंग है। इस कार में हमें तीन डिफरेंट कलर्स की एम्बिएंट लाइटिंग आती है, जैसे कि ये कलर, एक वाइट कलर है और एक ऑरेंज कलर आता है। प्रैक्टिकलिटी की शुरुआत हम करेंगे इस कार के ग्लव बॉक्स से। सबसे पहले तो आप नोटिस करेंगे ये लाइटेड है, तो ये चीज़ काफ़ी अच्छी है। बाकी इस कार का ग्लव बॉक्स काफ़ी डिसेंटली साइज्ड है, इसके अंदर आप काफ़ी सामान रख सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं मेरा हाथ काफ़ी बड़ा है और इसके थ्रू भी आप इसके साइज़ का एक थोड़ा सा एस्टिमेशन लगा सकते हैं। सेंटर कंसोल में यहाँ पर हमें कवर्ड स्टोरेज का भी दी गई है जो कि कम्प्लीटली वुडन फिनिश्ड है एक पैनल के साथ, जो मेरे को काफ़ी अच्छी लगा। लेकिन बाकी अगर इसको खोले तो यहाँ पर हमारे पास दो कप होल्डर्स हैं जिसको हम यहाँ से खोल भी सकते हैं एंड ये स्टोरेज का भी का काम करता है। बाकी यहाँ पर हमारे पास एक सिगरेट लाइटर है, अगर हम इस चीज़ को ओपन करें ऐसे तो यहाँ पर हमारे पास एस्ट्रे भी आ जाती है। इस कार के आर्मरेस्ट को आप यहाँ से ओपन कर सकते हैं एंड देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा बड़ी स्टोरेज का भी है हमारे पास। यहाँ पर एक इलास्टिक दी गई है एक चीज़ों को टाइड अप रखने के लिए। यहाँ पर हमारे पास दो यूएसबी पोर्ट दिए गए हैं, एक एसडी कार्ड स्लॉट दिया गया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी काम की चीज़ है ये स्टोरेज का भी। इस कार में अगर हम रियर प्रैक्टिकलिटी की बात करें तो सबसे पहले हमारे पास यहाँ पर सीट पॉकेट्स दिए गए हैं इस साइड के लिए and for the passenger side seat as well. यहाँ पर अगर हम इसको ओपन करें तो यहाँ पर हमारे पास एक 12 वोल्ट चार्जिंग सॉकेट आता है और साथ में एक फुल ब्लोन हाउस सॉकेट जो कि आप देख सकते हैं अपने घरों में भी दिया गया है, वो मर्सिडीज़ में भी दिया गया है, जो कि मेरे को बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। इस कार की जो आर्मरेस्ट है आप उसको भी ओपन कर सकते हैं। यहाँ पर हमारे पास जो स्टोरेज का भी आती है वो काफ़ी बड़ी है लेकिन डीप ज़्यादा नहीं है, तो यहाँ पर आप कुछ सामान रख सकते हैं लेकिन ज़्यादा नहीं। और यहाँ पर हमारे पास इस साइड पे दो रिट्रैक्टेबल कप होल्डर्स भी आ जाते हैं। अब आते हैं प्रैक्टिकलिटी की सबसे इंपॉर्टेंट बात पे, जो कि है इस कार की ट्रंक। तो अगर हम इस कार की ट्रंक की ओपन करने की बात करें तो हमारे पास आते हैं तीन तरीके। सबसे पहला हमारे पास आता है ड्राइवर साइड डोर एरिया पे, दूसरा हमारे पास आता है यहाँ पर एक रिक्वेस्ट सेंसर एंड तीसरा हमारे पास आता है इस कार की की फॉब। तो अगर हम की फॉब से इस कार की ट्रंक को ओपन करें, ये अपने आप ओपन तो हो गई है क्योंकि इसके अंदर हमारे पास स्प्रिंग एक्चुएटर्स आते हैं। ये एक इलेक्ट्रॉनिक टेलगेट नहीं है, एक मैनुअल टेलगेट ही है, लेकिन स्प्रिंग की वजह से ये ऑटोमेटिकली ओपन हो जाता है। अब इस कार की ट्रंक काफ़ी ज़्यादा बड़ी है जैसे कि आप देख सकते हैं पीछे, लेकिन इस कार का जो स्पेयर टायर है वो हमें यहीं पर दे रखा है, इसकी वजह से ट्रंक की जो स्पेस है वो काफ़ी कम हो जाती है। बाकी अगर हम यहाँ पर देखें तो यहाँ पर हमारे पास एक नेट दिया गया है, दूसरी साइड पर भी एक नेट दिया गया है चीज़ों को ऑर्गेनाइज रखने के लिए, यहाँ पर एक हुक दिया गया है, यहाँ पर भी एक हुक दिया गया है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया इस कार का स्पेयर व्हील हमें यहाँ पर मिलता है। तो अगर आप सोच रहे हैं कि इस कार के ट्रंक के नीचे हमें क्या मिलता है, वो एक्चुअली ये है कि अगर हम इस पार्ट को यहाँ से उठाएँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पर पहली बात तो हमें यहाँ पर ट्रे मिलती है जो कि काफ़ी यूनिक है, मैं आपको इसके बारे में थोड़ी देर में बताऊंगा। लेकिन यहाँ पर हमें ऑर्गेनाइज स्पेस मिलती है, जैसे कि आप देख सकते हैं काफ़ी बड़ी स्पेस है, यहाँ पर हम सामान रख सकते हैं, यहाँ पर हम सामान रख सकते हैं, यहाँ पर हम सामान रख सकते हैं। एंड आप इस चीज़ को उठाकर एक एक कंप्लीट स्टोरेज कभी भी बना सकते हैं, इसके अंदर आप काफ़ी सामान रख सकते हैं। तो स्पेयर व्हील की कॉम्पनसेशन हमें नीचे ज़रूर दी गई है। बाकी अगर हम इस ट्रे की बात करें तो ये जो ट्रे है एक्चुअली इसको हम खोल सकते हैं, इसको बकेट बना सकते हैं, तो इसके अंदर भी आप कुछ सामान रख सकते हैं ताकि वो इधर उधर छोटा सामान इस कार की ट्रंक में इधर उधर घूमे ना।
तो अब बात करते हैं हम इस कार में कंफर्ट की। तो आप देख सकते हैं मैं ड्राइवर सीट में अभी इस कार में बैठा हुआ हूँ, तो फ्रंट सीट ऑब्वियसली, एंड क्योंकि ये मर्सिडीज़ है सारे कंट्रोल हमें यहाँ पर दिए गए हैं इस कार के, लेकिन हम उन पर थोड़ी देर में आते हैं। पहले में हम बात करते हैं इस कार के सीट मटीरियल की। तो हमें परफोरेटेड लेदर सीट्स मिलती हैं इस कार में, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है, वेरी प्लस सीट्स। तो आपको इस कार में बैठने वाइज तो कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। बाकी हमारे पास और कुछ चीज़ें हैं, जैसे कि आप सीट को आगे पीछे कर सकते हैं ऑब्वियसली। अभी क्योंकि दरवाज़ा दूर है इसलिए मेरे को झुकना पड़ रहा है, अगर दरवाज़ा बंद होता तो मेरे लिए काफ़ी आसान होती वो चीज़। बाकी मैं बैक रेस्ट को एडजस्ट करता कर सकता हूँ इस कार के अंदर। यहाँ पर हमारे पास हाइट एडजस्टेबिलिटी और सब फीचर्स भी आ जाते हैं। लेकिन इस कार में हमें एक चीज़ मैनुअल मिलती है, वो है इस कार का अंडर थाई सपोर्ट। उसको आप मैनुअली यहाँ से मूव कर सकते हैं। तो ये फीचर है इसलिए मेरे को बहुत अच्छा लगा, लेकिन ऑटोमेटिक होता तो और ज़्यादा अच्छा लगता। लेकिन हमारे पास इस कार में लंबा सपोर्ट हमें यहाँ नीचे ही दिया गया है, वो चीज़ काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। तो ओवरऑल फ्रंट सीट्स में तो मेरे हिसाब से आपको कोई भी प्रॉब्लम कभी नहीं आएगी इस कार के अंदर। रियर सीट में देखते हैं क्या सिचुएशन है। लेकिन हाँ, एक चीज़ जो मैं आपको बताना भूल गया वो ये है कि आप इस कार के अंदर मैनुअली इस कार के स्टीयरिंग व्हील को भी जैसे मर्जी एडजस्ट कर सकते हैं किसी भी डायरेक्शन के अंदर, तो ये चीज़ भी काफ़ी अच्छी है। अब चलते हैं रियर सीट्स में। तो अब आते हैं इस कार में रियर सीट्स में। आपने जस्ट देखा मैं फ्रंट सीट में बैठा ही हुआ था एंड मैंने सीट अपने हिसाब से एडजस्ट करी हुई थी। तो अब मैं रियर सीट्स में अगर आता हूँ तो इस कार का जो ये सीट में कटआउट दिया हुआ है उसकी वजह से मेरे पास एक आध इंच का एक्स्ट्रा लेग रूम आ जाता है एंड टोटल में मेरे पास कुछ लगा लीजिए two two and half inches का लेग रूम होगा। लेकिन मैं काफ़ी लंबा हूँ, six feet one, still six feet one के लिए भी इतनी ज़्यादा लेग रूम है, तो मेरे हिसाब से किसी को भी ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। अगर हम हेडरूम की बात करें तो यहाँ पर हेडरूम भी मेरे पास आराम से दो इंचेस का होगा। तो ये कार स्पेशियस तो बहुत है, स्पेस वाइज आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। सीट मटेरियल ऑब्वियसली फ्रंट जैसा एग्जैक्ट सेम है, तो सीट मटेरियल वाइज भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। एक चीज़ जो मेरे को काफ़ी अच्छी लगी वो ये है कि इस कार में हमें यहाँ पर रियर सनशेड्स दिए गए हैं। ऑब्वियसली इंडिया जैसी कंट्री के अंदर जहाँ पर बहुत ज़्यादा धूप पड़ती है, ये सनशेड बहुत अच्छी चीज़ है जिसको आप मैनुअली हटा भी सकते हैं, लगा भी सकते हैं। तो ओवरऑल ये कार बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल है and that is what we expect from a Mercedes.